तो अभी कल जब डिफ्रेंट फॉर्म आप जो सरकल है उससे आगे बढ़ेंगे और करेंगे हम लोग एक सवाल करते हैं पहले तो सवाल आपका यह से मालों मैंने सवाल लिखा हीज़ां अर्ग तर फास्टम स्वाल설 Cityक्स हुए तरण आप तो दो लेक्शेशुटा है साथ पाइट इस्टेंस त्री फिन दिस्टेंस त्री at distance 3 and cut and cut the cut y-axis and cut the length of and cut the length of intercept intercept come at love beach car part card when the intercept on y-axis is it you need sir and lie in the first quadrant and circle and center lie in the and center lie in the first quadrant first quadrant then first quadrant first it's not a answer but I have to start करते हैं फिर देखते हैं क्या करना है अभी नहीं अभी नहीं पढ़ाया नहीं तो अभी इस्तेमाल नहीं कर से होता है बताएंगे अभी तो जरुबार हां बस थोड़ा सा ग्राइब बनाने को सिस्करते हैं फिगर बनाने की देखो एक बात ध्यान रखना जिमेंट्री 27% है अगर आपका कैलकुलास होता है दस परसेंट सेट रिलेशन फंक्शन और आईटी एफ और मैथमेटिकल रिजिनिंग होता है छे परसेंट टिगनोमेट्री होती है ठीक है न और आपका 27% एलजबरा होता है यह साथ 20% होता है कोाइडिनेट 20% होता है 27 27% कालकुलास और 27% एलजबरा कितना हो गया 64 चाहूंवान और 6 शेख साट साट और 10 70 हो गया 30% में क्या क्या के बच गया calculus coordinate कितना बच गया 27 24 और 30 90 10 परसेंट में क्या रागया क्या रागया चेपर सेंट इंग्निमेट्री है दस परसेंट सेट रिलेशन फ़ंक्षन आईटी अफ है और दस परसेंट वेक्टर 3D दस परसेंट का मतलब मोर वर कितना तीन सवाल क्या सबस हो जाएंगे और वर लगवग तीन परसेंट क्या सब्सक्राइब नहीं उसमें सर्कल का एक सवाल होगा पहरा बोला स्ट्रेट लाइन और रहा का हो सकता है कि एक से दो सवाल अधिक ता मतलब सब्सक्राइब नहीं पूछा था बहुत रहा है कभी पूछ लिया तो कोई सर्कम सेंटर इंटर समय मीश करके पूछेगा देखो क्या है न कि पहले तो फिक्स था कि जब 30 सवाल आता था तो 30 सवाल के टाइम पे 6 सवाल फिक्स था देखो 30 का 20 परसेंट कितना हो जाएगा दस-दस तक पुछ लेते हैं किस इंप्रोबिल्टी से ज्यादा बढ़ा देखें जैसे सवाल नहीं आता है तो कोडिनेट का 20 परसेंट है और पढ़ना लगवाक चैसे कल्कुलस और एलजबरा सबसे कम टाइम लगता है पढ़ने में कल्कुलस सबसे था टाइम लगता है पढ़ने में उसके बाद सेकेंड नंबर पर टाइम लगने वाला चीज है आपका यह 20 परसेंट और सबसे कम टाइम लेता है लगवारा और 27 परसेंट है पूरा यह और बाकी यह सब चीज तो यह और यह मतलब यह समझो कि 27 में यह 27 और 10 मिला के 37 परसेंट अगर हम बात करें तो 37 परसेंट हम पढ़ते हैं 12 का लगवाद पूरा से लिए बस परसेंट और इन में से प्रोबिल्टी और मैं टेक्स डिटर्मिनेंट इसमें से भी आप परसेंट निकाल लो तो 37 और 1047 और 47 और यहीं रहता है यह साथ और 40 का साथ और 40 का तो इस वे आपका जो सरकल है सरकल और पहरा बोला है इन सबसे थोड़ा ज्यादा सवाल आता है इस ट्रेट लाइन से बारूत कम आता है और पूरी कोडिनेट में जो 20 परसेंट पोर्सन ने उसको सॉल्व करने के लिए अगर आपको जिमेट्री बना ले रहे हो अगल जाए अगल सा कले तो सवाल बनजाएगा और डी इन परीट वना चाहिए तभी सवाल को ट्राइग करना चाहिए डायरेक्ष अगर है कि जसी तर् 1956 को करता है क्या कि Y X 6 को देखा तो ऐसा कुछ हमने कहा कि यहां पर तीन यूनिट पर टॉच कर रहा है 3 कामा 0 पर कर रहा है कि सिंटर फंस्το क्वाड धर क्वार्ट वहनेका अगर यह वहला रिस्ट्रिक्शन नहीं डाला होता कि सिंटर फंस्ट क्वार्ट में है तो सर्कल नीचे भी हो सकता था इधर भी हो सकता था इधर भी असकता था यह ऐसे भी सब्सक्राइब था कि आयसे भी आपका यह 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 भी सरकल बन जाए यहां पर माइनस 3 डिस्टेंस यह इसे मेरे लेकीन इसने मना कर दिया है कि हमको तो सिर्फ हमको तो सिर्फ कोडिरींट के सरकल से पतम मतलब है तो यह बाकी चीजों को मैं छोड देता हूं अदरवाइज ही आपका सवाल मोर देन वन च्वाइस में होगा तो ये बोलेगा ही नहीं कि फॉस्ट क्वाडरेंट में सेंटर लाए कर रहा है वो छोड़ देगा कि आपका अपना दिमाग जितना मर्जी उतना यूज करें तो तो तीन पे इसका ये तीन पे टच कर रहा है तो बोलो इसका जो सेंटर होगा वो यहां से कितना उनिट आगे गया है थीरी नड़क गया गया मैंने वाल लिया कि इसका सेंटर थी कामा के है रेडियस कितना है इसका के ये लंबाई के रेडियस है ना यह लंबाए कितना आ ही तीन और पांच ज़िंटर मिल गया से थे कमा माई और ऑट्रैवॉट मिल गया थ्री पामा THIS मुवि Crunchy। आपका एक्वेशन व्हूंट करम बता चुका हूँ न एक साथ स्वार प्लस वाइ स तो 2005 साथ बना लो हाँ बस ये मेट्री से सवाल बन जाएगा यह नो सवाल है आपका find equation of circle which cut length of length of intercept यह बस उल्टा करके पुछ लिया सवाल कुछ और खास नहीं है length of intercept on x-axis is 12 and touches y-axis at a distance at a distance y-axis at distance at distance at distance 5 unit 8 unit at unit and center lie and center lie in second quadrant जरा बनाओ आप पांसर मैं तब तक एक और सवाल लिग देता हूँ इदर में एक और इदर सवाल लिग देता हूँ सवाल है find ratio आप मुझे उम्मीद है तब तक आप इदर बना लोगे find ratio of in radius and circum radius circum radius of circle made inside and outside in the quadrilateral in the quadrilateral lateral x barabar 2 x barabar 6 y barabar 2 y barabar 6 होते simple सवाल है क्या यह आगिया इसका answer बन गया पिर से x plus x plus 6 का बिल्कुल सही है बिल्कुल सही है इस बार यह y axis को touch करता है कुछ distance और x axis पर cut करता है y axis को touch करता है और x axis को cut करता है y axis को touch करता है आपका कितने distance पे 8 unit के distance पे और आप से कह रहा है कि X axis को कितने लंबाई में cut कर रहा है 12 में cut कर रहा है बोला है second quadrant में है इसलिए मैं इधर लोगा इसका center यहां से यहां चला है यह वाली लंबाई अगर मैं कहूं कि center क्या हो जाएगा यहां पहुचने के लिए इतनी चला होगा और इतना 8 चला है तो इतना यह कौन सा यह X coordinate कि Y coordinate है यह Y coordinate है X coordinate H हो जाएगा क्या इन पे minus H हो जाएगा अच्छा यह वाली लंबाई आपका फिर से 8 हो जाएगा यह क्या हो जाएगा 12 पे 6 हो जाएगा यहां से यहां तक कितना हो जाएगा 6 और यह लंबाई R तो यह क्या हो जाएगा 10 अच्छा यह वाली आपका कौन यह लंबाई बोला है 8 unit पे touch कर रहा है और यह वाली लंबाई आपका यह लंबाई हमने H ले रखा है इदर सिदर आने में तो यह radius भी क्या हो जाएगा H और H बराबर कितना आगया है यहां पे 10 तो आपका center होगे माइनस 10 कामा 8 और radius R एकुल टो 10 तो X प्लस 10 का होल स्कौर प्लस Y माइनस 8 का होल स्कौर एकुल टो 10 का स्कौर बिल्कुल सही है इस सवाल पर बात करते है बिल्कुल ठीक उल्टा है बिल्कुल सिमिलर ठीक उल्टा है यही सवाल पर सिमेट्री ही है इस सवाल में और कुछ खास है नहीं हाँ देखरो थोड़ से बस मैं आपको हिंट देता हूँ तो समझ में आ जाएगा X-axis Y-axis ठीक है डियरा है कि एक X-axis इकॉंटू है नालाे एक X-axis इक्योंट को सिक्से लाइन क्या ऐसे ही वनननेगे X-axis 123 डोच यह आए काउन सा क्वाड लेटरल है रेक्टेंगल है स्कॉयर नहीं है में भी तो सकता है पर है तबे रेक्टेंगल अच्छा है इसके कहला है कि अंदर circle बन रहा है तो उसको in radius नम दे रहा है क्या नम दे रहा है इन radius ठीक है और एक बाहर बाहर circle बन रहा है उसको क्या नम दे रहा है ये circum radius आ ज़िवाद समझ में तो कह रहा है कि इन दोनों के आपका रेडियस का वो बताना है कि यह क्या ची जाएगा क्या इसकी लंबाई यह एक टेंगल है कि यह आपका स्क्वेर कहारे यहां से इसक्वेर तब यह इन रेडियस बराबर हो तो एदरवाई यह बरावर होगा ही नहीं यहां पे टश ही नहीं करेगा इसे थे फटा फट बना लो कर इसक्ट चाहिए तो क्या करेंगे हमको अर्वान और यृट्टु के लिए हमें पता है कि यह यहां से यहां तक चार है तो यहां से यहां ना कि भी आपका यहां से यहां तक यह भी दो है पहले सवाल के तरब हम में बात कर लेता हूं कि अग्ला सवाल है कि स्कॉरे in a circle in a circle circle है आपका x square plus y square minus 6 x minus 8 y equal to 0 a square a square is drawn a square is drawn such that such that sides are sides are parallel to x then find coordinate of then find coordinate of coordinate of vertex of square इसके लिए मैं आपको time दोगा बनाने के लिए पूरा का पूरा then find coordinate of vertex of square इसके लिए पूरा मैं time दोगा बनाने के लिए क्या बना है तो देखो ये वाला आपके पास square definitely ये symmetry से symmetry इस बार दिख जाएगी इस बार है इसका center है आपका 3 कामा 4 और radius कितनी है पांच और ये center कहां से सरकल पास कर रहा है कहां से origin से ठीक है तो ये origin से पास कर तो definitely आपने अगर इसके parallel बनाया होगा तो एक ऐसे लिया होगा और एक ऐसे लिया होगा ऐसे आ गया होगा इस बर सिमेट्रिकली बिल्कुल दिखिया होगा कि यह यहां से ऐसे गया होगा अच्छा जो यह वाला होगा यह कुछ ऐसे हो जाएगा center से यह जाएगा यह चाट अच्छा यह आपका square अगर यह लंबाई यह लंबाई इस टेन है रहाँ समझ मैं क्या तो यह आपका x square plus x square equal to 10 square हो गया यहां यहां इस पर इक्टो पचास हो गया यह होगे आपका 0,5 रोट टू बट अगर यही सवाल आपका क्या कर दे वहाँ पे 9 कर दे अगर मैं इसको अगर मालो की यह आपका यहाँ पे हमने 9 कर दिया तो क्या चक्कर हो जाएगा प्लस 9 एकोल टो 0 तो उस case में इसका center अभी भी इस circle का center जो है ना center अभी भी आपका 3 कामा 4 है लेकिन radius अहाँ एकोल टो अंडरूट में 3 का square प्लस 4 का square माइनस 9 यह कट गया answer आगया 4 radius 4 हो गया आप यह origin से पास नहीं कर रहा है तो circle हम ले लेंगे कै कुछ यहां कहीं सरकल होगा और इसका यह आपका 3,4 यह सेंटर हो गया रेडियस 4 हो गया यहां से यह एक स्क्राइर हम ने बना लिए हैं स्क्राइर यह वाला डैगुनल डिफिनिटली यह डायगुनल होगा आरे वा समझ में आचाइसका रेडियस की लंबाई कितनी है चार यहां का कॉइडिनेट लिखने के लिए x1 plus minus r cos 45 degree कामा y1 plus minus r sin 45 degree यह तो दोनों यहां का और यहां का देगा अच्छा इधर वाला लिखना होगा तो यह अगल overall total axis angle कितना बना गया 135 तो इधर और इधर का coordinate आएगा यहां से यह अभी भी x1 कामा y1 यही है x1 plus minus r cos 135 degree और y1 plus minus r sin 135 degree बोलो बासमाज़ गाया क्या आपका r की value कितनी है यहां पर 4 और x1 की value 3 है और y1 की value 4 है तो निकल क्या ज़ेगा सारा ठीक है आगे बरते हैं मतलब जब आएसे रहेगा तो यह नहीं है मतलब कि आपका सवाल बनेगा नहीं सिमेट्री हो या नहीं हो पिछला सवाल बीना सिमेट्री का बनाए होते तो भी आपका एक उपर आया होता है कि यहां पर टिक गया होता है बासमाज़ ना रही है तो हाँ मतलब मैं अगला सवाल लिख देता हूं अगला क्रिस्टान है आपका एफ फेमली आफ लाइन्स फेमली आफ लाइन्स किसी को यहाद है कैसे लिखी जाती थी इस फेमिली आफ लाइन लिखने का क्या तरीका था इस फेमिली आफ लैंस रेप्रेजेंट करने का तरीका किसे को याद है , l1 plus lambda l Toe equal To Ergebnis family of lines उनका point of intersection कैसे nehmelez family of lines का हर पौइंट of intersection कैसे निकालते थे 1 plus lambda l2 equal to 0 है ता point of intersection कैसे पता करते थे कि यह दोनों जहांब प्रट करेंगे तही इसको 0 कर दो और हो प्र कि नहीं अभी भी नहीं ऐसे मालों आमने लिखा कि एक्स प्लस टो प्लस लेंडा टाइम एक्स प्लस वाई माइनस त्रेकोल टू जीरो यह फेमिली आफ लाइन से प्रजेंट कर रही है आलवेज पासे स्थ्रू अफिक्स पॉइंट कैसे निकालते थे इन दोना को सौल कर दे क्योंम है अफ निकालते थे यांधि बोला है कि फेमिली आफ लाइंस पैमिली आफ लाइंस रिप्रेजेंटेट बाई एuldade। family of lines x plus 2 plus lambda x plus y minus 3 equal to 0 and and y plus 2 plus mu time x minus y x minus 2y plus 3 equal to 0 intersect intersect orthogonally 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 intersect at 90 degree intersect at 90 degree orthogonally then find then find locus of point of intersection of these of this point is point which is a line say here अगर पहले वाली family of lines से कहा से pass कर रहा है यह पहले वाली lines पस थोड़ा सब्च फिगर आपको समझा दे रहा हूँ lambda time x plus y minus 3 equal to 0 यह pass करेगी x plus 2 equal to 0 यान x equal to minus 2 और यहाँ पे x plus y minus 3 equal to 0 minus 2 डाला तो y equal to 5 फिर 2,5 से pass करेगी क्या lines जितनी family of lines होगी हो सब यहाँ से pass करेंगे और एक दुसरी वाली lines आपका y equal to y plus 2 और plus mu time x minus 2 y plus 3 equal to 0 यानि आपसे y plus 2 equal to 0 यानि y equal to minus 2 और x minus y minus 3 equal to plus 3 है ना यहाँ पे तो यह हो जाएगा x plus 4 plus 3 equal to 0 यानि x को लो minus 7 तो यह minus 7 कामा minus 2 यह हो गया यहाँ से जितनी family of lines है तो यह in family of lines में से हमें उनका लोकस निकालना है जो कितने डिगरी पर कट कर रही है हमें उनका लोकस बताना है जो कितने पर कट कर रही है 90 डिगरी पर कहा है ना और तो इन धर लिए वस बस बस याज यह नहीं हम मतलब यह क्या बनाएंगी यह दैमेंटरी जैसे ही यहां पर जब 90 डिगरी बनता है तो किस फार्म का हो जाता है दैमेटर्क तो मतलब यह क्या हो जाएगा डाइंड पॉइंट आप डायमेटर अपन अर्थो गोणली बोला जाएगा तो यह डायमेट्रिक फॉर्म हो जाएगा डायमेट्रिक फॉर्म ठीक है इधर बालब नोट हो गया अब बात करेंगे इंटरसेप्ट पर इंटरसेप्ट मेड़ बाई सर्कल आन एक्सेस कि मानलों कि अपने पास एक सर्कल है और यह एक लाइन है ठीक है मैंने कहा यह एक लाइन है अभी आगे पर चलके इस पर बात करेंगे थोड़ा से मैं यहां पर पास आपको हिंड दे रहा हूँ यहां पर इसका सेंटर है इसकी रेडियस है ठीक है इसकी रेडियस मैंने कहा ए है और यहां सेंटर से इस पर पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस जो डाला गया यह मैंने कहा कि लंबाई पी है कहां से कहां तक यहां से लेकर यहां तक लंबाई पी है और यह रेडियस आपकी आ सुर लिएन बैस्तेंस इस से बड़ा हो गया तो हमें इंटर से निकल जाएगी उस from center center से perpendicular distance on line line के ओपर ठीकर तो देखो अगर मालो कि यही आपका intercept कालाता है तो यह तब ही cut करेगी जब यह line यानि देखो अब यह अगर दूर से निकल गई तो कोई intercept cut नहीं करेगी यहां से निकल गई line तो कोई intercept cut नहीं कर रही है तो इस case में हम कहेंगे कि अगर P की value वही case में आपको सामने लख रहा हूँ पहला case कि अगर इफ P की value R से ज़्यादा हो गया then no intercept then no intercept on no intercept on circle circle पर कोई intercept नहीं हुआ या हम बोल सकते हैं इसको कही बार सवाल में यह word यूज करता है imaginary intercept R यह बात समझ में यानि intercept है ही नहीं imaginary है दूसरी नमबर पर बात करें अगर P बराबर R हो गया अगर यह लंबाई और यह P यानि इसके perpendicular distance और radius के बराबर हो गया क्या उस case में यह वाली line जाकर टच कर जाएगी क्या मेलकुल सही है क्या टच कर जाएगी क्या यह यह यानि इस case में यानि देन लाइन लाइन टचेज दस सर्कल यानि लाइन बिकॉम टेंजेंट और आगे चलके इसी को मैं कराऊंगा कंडिशन आप टेंजेंशी लाइन बिकॉम टेंजेंट फिर तीसरे नमबर पे अब अगर पी की वेलू आर से छोटा हो गया तो यह ऐसे यहां पोच गया देखो यह वाली लंबाई पी हो जाएगी तो यह आर सोटा हो गया इस case में लाइन कट दा कट सर्कल एड टू पॉइंट इस case में 2 पॉइंट पे सर्कल को कट करेगे and and real intercept and here is real intercept यहां पे जो intercept होगा वो real intercept होगा बागी उसकी लंबाई actual में जब यहां हमें जो पढ़ना है excess पे तो आपका यहां पे चोथे नमबर पे specially पढ़ना है कि circle यहाल जो हमको पढ़ना है कि intercept on axis यही पढ़ना है ना अपने को intercept on axis तो axis का मतलब या तो x axis पे या तो y axis पे अब ज़रा हम बात करते हैं एक circle हमने बनाया अगर यह ऐसे x axis पे cut कर रहा है तो x axis पे अगर यह circle का मैंने general equation लिया मैंने circle ले लिया general equation बिलकुल x square plus y square plus 2g x plus 2fy plus c equal to 0 बोलो यह ले लिया आपने general equation ले लिया अब यहां से मैं यह कह रहा हूँ कि अगर यह cut कर रहा है तो यही वाला आपका इस वाले लंबाई को न यह जो a और b है यह लंबाई यानि a b कहलाएगा a p is equal to length of length of आप इसको नाम देंगे x-intercept क्योंकि कहां पर कटा हुआ है x-intercept x-axis पर कटा हुआ है तो यह ले अगले वाले पोर्शन में y पर काटूंगा तो यह आपका x-intercept या नहीं यह ही आपका x-intercept की लंबाई कर लाएगा इसकी खास बात यह है कि जहां पर काटा है मैं यह को हूँ कि यहां के value अगर मालो coordinate x1,0 और यहां का coordinate क्या हो सकता है हो सकता है कि नहीं मतलब अगर इनके बीच की लंबाई डोड़नी है तो यहां से यहां तक की लंबाई कितनी है और यहां से यहां तक की लंबाई कितनी है यह लंबाई कितनी है क्या मॉड ले लूँगा तो डिफरेंस इतम बिल्कुल डिस्टेंस आ जाएगा बात समाज में आ रही है अब एक बात बताओ क्या आपका X2-X2 आप देखो यहाँ पे जब Y की वेलू 0 हो रही है तो इस एक्वेशन में मैं Y की वेलू 0 पुट कर देऊंगा एक्स में क्वाडिटिक आ जाएगी क्या तो फॉर X इंटरसेप्ट फॉर X इंटरसेप्ट जब भी X इंटरसेप्ट निकालना होगा पूट X इक्वेशन आप सरकल तो हमने मैं पुट कर दिया तहीं हो गया X इस्पायर प्लस टू जी एक्स प्लस टू एप टू प्लस सी इकल टू जी रो अच्छा यह आपका तो फॉर जी स्क्वाइर फोर जी स्क्वाइर माइनस ऑंस और सी बाइव उन रूट में जी स्क्वाइर माइनस सी यही बात बूल ले थे तो मश्राज औरी वासमझ में क्या यहां पर है कि एक्स इंटरसेट की लंबाई टू अंदर रूट में जी स्क्वार माइनस से ऐसे अगर वाई इंटरसेट निए रटा दें तो अगर ऐसे हमको वाई इंटरसेट के लंबाई निकाल ली होगी सेम तरीका अपनाएंगे यह वाला जगह यह वाला जगह y1 0 कामा y1 हो जाएगा और यह 0 कामा y2 हो जाएगा यहाँ से हाँ तक की लंबाई जोगी यह y2 minus y1 हो जाएगी मौड में ले लेता हूँ क्योंकि यहां से यहां तक y2 है और यहां से यहां तक y1 है तो for y intercept for y intercept put x equal to 0 in the equation of circle और आपने जैसे ही put किया यह मिल जाएगा आपका कितना y square plus 2 fy plus c is equal to j रही मिलेगा इसी के root क्या-क्या है y1 और y2 तो y1 minus y2 मतलब difference आप roots निकालना होगा तो यह mod का मतलब लिया ही जाता इसलिए कि यह लिखे यह लिखे बाद बराबर है यहां में root d by a और root d by a आप solve करोगे तो क्या आएगा qf square minus c तो आप याद करने वाली बात आ गई याद करने वाली क्या बात आ गई कि x intercept की लंबा यह यह इस पस इतना ही हम याद रखेंगे length of और यही दियदरी इस पर आते आते वो advance के सवाल का platform त्यार कर रहा हूँ जो आपका जो पूछा हुआ है जो पूछता है जिस लेवल का मैं उसके लिए त्यार कर रहा हूँ दिरे दिरे length of intercept length of x intercept is equal to 2 under root g square minus c और length of y intercept equal to 2 under root f square minus c यह दो चीज याद रहनी चाहिए मतलब मैंने बता दिया याद रहनी चाहिए तो अब वहाँ पे एक चीज और बस हमको यहाँ पे बात करनी है बस हो गया होगा अब जाए देखो एक चीज और बात करनी है condition जैको if मैंने कहा कि g square minus c की value greater than 0 होगी या f square minus c की value greater than 0 होगी तो हम कहेंगे कि यहाँ पे x intercept कैसा है x intercept is equal to real x intercept is real और यहाँ पे कहेंगे क्या y intercept is real बोलो बात समझ में आ रहे है या पहला हो गया दूसरा अगर इन में से यह अगर यह 0 हो गया या f square minus c यह 0 हो गया तो हम कहेंगे कि circle किसको touch करने लगेगा क्योंकि आपका x intercept गायब हो गया तो यह हो गया हो गया हो तो आपको cut कर देगा touch करेगा एक सेक्सिस को या तो यह होगा यह होगा मतलब किसी भी चेज के लिए तो आम इतना कह सकते कि circle touches touches x axis हम यह दोनों एक साथ की बात नहीं कर रहा है नो एक साथ अगर ऐसे को हो तो मैं दूसरी condition या तीसरी condition या चौथी condition अभास समझ में एक साथ जीरो हो रहे होंगे सिर्फ यह 0 हो रहा होगा तो नहीं होगा न यह ठ्यक्ता है कि यह हो रहा हो और यह नहीं हो रहा हो जैसे कि पिछले सवाल मैं लेदे थे कि तीन पे टेट्क कर रहा और वाई को cut कर रहा था आरे बहुत समझ में दो इसलिए 4 मैंने ले लिया तो और यह circle touches y axis ऐसे देखो काने का यह मतलब है काने का यह मतलब है इसमें confused होने वाली बात नहीं है कि अगर देखो तीसरा वाला है तो यह वाली बात हो जाएगी ऐसा सिर्फ इतना बात हो जाएगी ठीक है और इसमें यह देखो y intercept हाही नहीं imaginary है यह ऐसे हो सकता है कि यह ऐसे आए और ऐसे चला जाए मतलब x intercept 0 है और y intercept है real है आरे वासमन में या एक सेक्सिस tangent है जबकि y intercept में मिल रहा है तो कुछ भी condition बन सकता है सिर्फ इसके उपर सवाल में ऐसा बोलता है कि x intercept नहीं है या x axis को touch करता है तो हम यह निकालेंगे कि g square ब x axis सही है ना अब x axis से दूर निकल जाएगा कट ही नहीं करेगा ना तो cut करेगा ना तो touch करेगा और छठे f square minus c less than 0 तो away from y axis ठीक है ठीक है find equation of circle passes through origin passes through origin and cut equal intercept equal intercept on x axis equal intercept equal intercept of one unit यह चुटा था ना one unit and line y बराबर x square तो इस बार यह line दिया है मतलब यह y square बराबर x square यह line दिया है मतलब यह pair of straight line हो जाएगा post हो जाएगे और post हो जाएगे तो आपका यह y square बराबर x square को हमने समने लिखा होगा कि यह y बराबर plus minus x है मतलब y बराबर एक प्रयातव plus x है यह बराबर minus x है अब यहाँ से जो circle पहले बनेगा वो आपन देख लेते हैं यह y बराबर x होगा और यह y बराबर minus x होगा और यहाँ पे एक unit का कोई circle है जो origin से pass कर रहा है देख यो circle बनेगा एक यो circle बनेगा और एक ऐसे ही एक सरकल बनेगा और एक ऐसे ही इदर सरकल बनेगा कोई कितने circle बन गए? 4 इन में से मैंने एक circle हटा लिए एक circle का खिच लेंगे बाकी 4 का उसी के symmetrical ही हम बात कर लेंगे कि एक यह y बराबर x है ये y बरावर minus 6 है और एक circle ऐसा है जो इन दोनों पे one unit का क्या cut कर रहा है intercept cut कर रहा है ये वाली लंबाई एक है और ये वाली लंबाई एक है ये वाला angle कितना है अच्छा इन दोनों को मैंने join किया थोड़े के लिए join किया झौह एक बाई पता नहीं है किया है लेकिन ये वाला angle क्या है 55 ये वाला angle कितना है पूरा angle कितना हो गया 90 और जाहर सरकम्फरेंस पे कोई भी एक card क्या यहीं वाली card सरकम्फरेंस पे 90 दिरी का angle सब्टेंड कर रहा है तो कोई भी father कोई भी card अगर सरकम्फरेंस पे 90 अगल सब्टेंड करेंगे तो क्या हो गया मतलब यह क्या हो गया आपका डामीटर और सिमेट्री से यह बिल्कुल पैरलल टुवाई एक्सिस होगा अच्छा अब जब बताओ यह वाला यह वाला लंबाई बॉन है तो यह वाली लंबाई को मैं क्या व उत्त कमा 1 भाई आंट यह कितना देगा 1 1 भाई रूट टू का माइनस 1 भाई रूट्ट रOOO क्या सेंटर क्या आपका 1 भाई रूट लूट टू कामा जीदू को एक शक्यस पर लाए करेंगा यह वाली डिस्टेंस andone by लूट 2 है किया रेडियस कितना हो गया इसका 1 by root 2 और center कितना हो गया 1 by root 2 कामा 0 ऐसे ही इस वाले का भी निकल जाएगा इस वाले का इधर से होगा आए बास समय में तरह आया कि नहीं वैसे ही इधर कर लिजाएगा अच्छा यह दो सवाल है यह असान है आप मुझे लगता है आप यह कर जालोगे क्या मैं एक्स इंटरसेट वाइट इंटरसेट के लामदाय निकाले की निकाल यह तहरे है बस एक्स इंटरसेट मैं फटा-फट निकाल देता हूँ एक्स इंटरसेट वराबर 2 अंडरोड G स्कुर्य मईनस C 2 मतलब आपका 2 तो 2 की रहा जी घेका वेली कितना है G equal to 2 है और F equal to नहीं G equal to minus 2 है और F equal to minus 3 है यही है ना आले बाद समझ में कि नहीं और C equal to minus 5 है तो यह हो जाएगा 2 यानि 4 minus minus plus 5 कितना हो गया 9 का आदा 3 तो 2 root 3 कितना हो गया 6 है और Y intercept निकल के आगया सवाल जरूर नोट कर ले न 2 under root में F square minus C 2 under root F का मतलब यह हो गया 9 minus minus plus 5 2 root 14 यहाँ पर क्या बोला है यह दिखाना है कि यह X axis को y axis को touch कर रहा है यह दिखाना है अगर touch करना है तो क्या आना चाहिए X intercept की लंबाई कितनी होनी चाहिए X intercept बराबर 0 और Y axis को भी touch करेगा तो Y intercept की वेलू भी कितनी होनी चाहिए यादि 2 under root G square minus C की वेलू 0 होनी चाहिए और 2 under root F square minus C की वेलू 0 आप निकाल लो हो गया आए दही वास सम्मझ में तो यह आपका proof हो गया सही है तो वस आज के लिए इतना ही बाकिए अपने लोग कल अपने पर सब्सक्राइए अपन क्लास है ठीक है कल में